जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पंकज चौधरी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Pankaj Fauji group. दोस्तों आज हम लेके आए हैं SSC GD. बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे और फ़ोन कॉल भी कर रहे थे, व्हाट्सएप ग्रुप में भी डाल रहे थे कि सर इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हमारे लगने वाले हैं और क्या डॉक्यूमेंट्स की वैलिडिटी क्या-क्या रहने वाली है। पहला पॉइंट हो गया ये। दूसरा हो गया ये कि सर आ, कितने नंबर पे आ, कौन सी पोस्ट मिलने वाली है, जैसे सीआरपी, बीएसएफ, सीआईएसएफ, या हम हमारे मार्क्स सीआरपी की कट ऑफ से ज़्यादा आ गए और हमने प्रिफेयर कर दिया एसएसबी, तो क्या हमारी प्रिफेयर चेंज हो जाएगी? आज हम इसी सारे चीज़ों को, टॉपिक को सारा कवर करेंगे, जो जो आपके डाउट्स हैं, जो जो आपके क्वेरी हैं। ऐसा ना हो बच्चे कि आप क्वालिफाई कर जाएं, जो मेहनत आपकी आपकी ज़रूरत थी वो सब आप करें, उसके बाद भी आपको फल ना मिले तो बहुत निराशाजनक होता है, बहुत दुख होता है। तो क्यों ना हम पहले से एडवांस में ऐसा कुछ करके चले कि हमें कल को पछताना ना पड़े। आपने मेहनत भी की और जो पोस्ट आपको चाहिए वो आपको मिलनी चाहिए, क्योंकि उस, उसके आप हकदार हैं। तो अगर मेरे चैनल पर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल subscribe कर लीजिएगा। लेटेस्ट वैकेंसी से रिलेटेड हम वीडियो बनाते रहते हैं, आपको जानकारी देते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस SSC GD 2021 की हम बात कर रहे हैं, इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपके लगने वाले हैं, उनकी वैलिडिटी क्या होने वाली है, एक नज़र देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप जर्नल में हैं तो आपको एक आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी आइडेंटिफिकेशन की तरह से, और एक पड़ेगा आपको हाई स्कूल के मार्कशीट, उसके रोल नंबर, सनद की रिक्वायरमेंट होती है। क्यों होती है? ये जो वैकेंसी है बच्चे आपकी, ये टेंथ क्लास से निकली हुई है। तो आपको जनरल वाले बच्चों के लिए तो खासकर मैं बताना चाहता हूँ, उसके लिए एक तो आधार कार्ड इंपॉर्टेंट होगा उसके लिए, और एक होगा उसके लिए उसकी हाई स्कूल की या टेंथ की मार्कशीट या सनद, पहला हो गया। दूसरा, उन बच्चों के लिए क्या ज़रूरत होगी जो एससी या ओबीसी में है। देखिए बच्चे, ओबीसी के लिए मैं पहले बता दूं कि क्रिमिनल के लिए उनका जो होता है वो उनकी इनकम के बेस पे होता है। उनको जो होता है वो तीन साल के लिए वो वैलिड होता है। तो आपका जो रिलैक्सेशन ले रहे हैं ओबीसी के बेस पे, एज रिलैक्सेशन ले रहे हैं, तो उनका तीन साल की एज रिलैक्सेशन मिलती है उनको, और उनका जो प्रमाण पत्र है वो तीन साल के लिए वैलिड होता है, उसको रीन्यू कराना पड़ता है, उसको दोबारा बनवाना पड़ता है। ओबीसी वाले कैंडिडेट है उनको तीन साल के लिए वो वैलिड है। एससी एसटी पे बात कर लेते हैं। देखिए एससी एसटी वाले कैंडिडेट के लिए कोई बात टेंशन की बात नहीं है, उनको वैकेंसी में पाँच साल की छूट मिलने वाली है। उसके लिए कोई लिमिट पीरियड नहीं होता कि आपको इस डेट से आपका ये एससी या एसटी का आपको सर्टिफिकेट चाहिए होता है, क्योंकि अनलिमिटेड है, उसमें ऐसी इनकम वाली कोई बात नहीं होती है।
तीसरी हम बात कर लेते हैं एनसीसी का जो सर्टिफिकेट होता है। देखिए बच्चे, ये जो वैकेंसी है ये सेंटर की वैकेंसी है, तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके इसमें लगेंगे वो सारे केंद्र के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ना कि राज्य के। अगर आप ये केंद्र की वैकेंसी देख रहे हैं और आप यूपी गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स लगा दें तो वो नहीं होगा। जब आप डॉक्यूमेंटेशन कराने जाएंगे तो वहाँ पे आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, अब आप बाहर हो जाएंगे। तो ऐसी गलती ना करें, जब भी डॉक्यूमेंटेशन हो उस टाइम पे केवल केंद्र के जो सेंट्रल गवर्नमेंट के इशू इशू जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वही आप लेके जाएंगे, ठीक है। एनसीसी की बात कर लेते हैं। एनसीसी में देखिए जो सी कैटेगरी होता है उसको आपको पाँच परसेंट की छूट मिलेगी मार्क्स में, और जो बी कैटेगरी है उसको तीन परसेंट की, और जो ए कैटेगरी वाले हैं उनको एक परसेंट की छूट मिलेगी। तो उसका बेनिफिट आपको मिलेगा, लेकिन इतना डिफरेंस नहीं होता। लेकिन हाँ, एनसीसी वाले जो बच्चे होंगे जिनके पास सी सर्टिफिकेट होगा उनको तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस आपको मिलने वाला है। तो ये आपके सारे डॉक्यूमेंटेशन की बात कर ली हमने। एक और बात कर लेते हैं स्थायी प्रमाण पत्र। ये क्या है? देखिए बच्चे, अगर आप यूपी के रहने वाले हैं, यूपी की मेरिट बहुत ज़्यादा हाई जाती है, आपने सोचा इधर मणिपुर या झारखंड की जो मेरिट है वो लो जाती है, वहाँ आप रहते हैं, वहाँ से आपने भर दिया, आप रहने वाले हैं यूपी के, किसी वजह से आपका डॉक्यूमेंटेशन में भी वेरीफाई हो गया, चला गया, लेकिन जब फाइनल में वेरीफाई होगा आपका मेरिट लिस्ट में भी नाम आ जाएगा, क्योंकि वहाँ की मेरिट लो जाती है। तो वहाँ पे लास्ट में आपके नंबर ऑफ चांसेस आपके रहते हैं कि आपको वहाँ पे रिजेक्ट कर दें। क्यों ऐसा हुआ भी है आपके जो कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि आपके ऑफर अपॉइंटमेंट तक इशू कर दिए जाते हैं और एंड टाइम में, एंड ऑफ मोमेंट में आपके जो ऑफर अपॉइंटमेंट हैं वो आपके कैंसिल कर दिए जाते हैं। तो पहले ही प्रिपेयर कर लीजिएगा कि आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने वाले हैं, आप कहाँ का स्थायी प्रमाण पत्र आप सबमिट करने वाले हैं, कि कल को ऐसी कोई गलती ना हो जिससे आपको पछताना पड़े। ये हो गया। तो I think so कि आप डॉक्यूमेंटेशन के बारे में सारा कुछ जान गए होंगे। देखिए आपका आधार कार्ड और टेंथ की मार्कशीट, ये हो गया जनरल वाले कैंडिडेट। ओबीसी के जो बच्चे हैं वो आपका तीन साल का पुराना चाहिए होगा। एससी एसटी के लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं है, वो उसको यूज कर लेंगे। अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे कि देखिए बच्चा, ये मेरी रियलिटी की बात है, जो मेरी आंखों देखी है वो मैं बताता हूँ। जो मेरे एक साथ का कुलीग है वो असम राइफल में जॉब करता था, उसके दो हज़ार सोलह पंद्रह सोलह की भर्ती थी, उसके गर्ल्स थी, उसके 72 मार्क्स आए थे और वो असम राइफल में नंबर एक पे थी। नंबर एक पे थी, उसकी फर्स्ट चॉइस थी सीआईएसएफ।
और असम और सीआईएसएफ भी 72 नहीं थी लड़कियों की, शायद 69 के आसपास थी और उसको सीआईएसएफ मिल जाती, लेकिन उसको 72 होने के बाद भी उसको असम राइफल मिली। और असम राइफल की पता नहीं, आ, असम राइफल की जो थी मेरिट उसकी शायद 40 या 45 नंबर पे गई थी, लेकिन उसको असम राइफल मिली थी। और असम राइफल में उसकी सीनियरिटी एक नंबर भी थी। क्यों हुई थी? क्योंकि जब ऑनलाइन हम फॉर्म भरते हैं उसमें जो आप प्रिपेयर करेंगे उसके बेस पे आपको चॉइस मिलती है। अगर आपके मान लिया 100 नंबर का पेपर हुआ और 100 में से 100 आपने सही किए, लेकिन चॉइस में आपने असम राइफल भरी है और सीआईएसएफ, एनआईए या एसएसएफ की मेरिट बहुत कम गई है, फिर भी आपको असम राइफल मिलेगी, क्योंकि मार्क्स मार्क्स आपने असम राइफल वाले भरे हैं। आपकी फर्स्ट चॉइस असम राइफल है, दूसरी चॉइस एनआईए है, तो आपको असम राइफल पहले मिलेगी, चाहे एनआईए की मेरिट बहुत ज़्यादा हाई गई या नीचे जाए। आपके मार्क्स भी डिपेंड करते हैं और आपकी सबसे ज़्यादा चॉइस करती है चॉइस प्रेफर। तो चॉइस कैसे रखनी चाहिए आपको? देखिए, पहले नंबर पर आपको एनआईए, दूसरे नंबर पर आपको एसएसएफ, तीसरे नंबर पर सीआईएसएफ, फिर एसएसबी, उसके बाद CRPF, आईटीबीपी, उसके बाद आपको बीएसएफ और सबसे लास्ट में आपको असम राइफल। क्योंकि असम राइफल नॉर्थ ईस्ट में होती है, वहाँ पे हमारा इधर के बच्चे जो नॉर्थ ईस्ट के नहीं है उन बच्चों की मैं बात कर रहा हूँ, उनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी वहाँ पे जाके क्रिएट हो जाती है। क्योंकि मैं वहाँ पे खुद सर्व किया है, मुझे पता है, मैंने बहुत क्लोजली असम राइफल को देखा है, फैसिलिटी बहुत अच्छी होती है। तो मैं यही समझाना चाह रहा हूँ बच्चे, अगर आपके नंबर है एनआईए के, लेकिन आपने फर्स्ट चॉइस दी है बीएसएफ, तो आपको बीएसएफ मिलेगी, ना कि एनआईए। चाहे एनआईए के लिए एलिजिबल हैं, आपके मार्क्स गए हैं, लेकिन आपको बीएसएफ मिलेगी। तो मैं आपको इस पे जोर क्यों दे रहा हूं बार बार कि आप गलत गलती ना करें। अगर आपकी प्रिफेयरनेस सही होगी तो आप पूरी ज़िंदगी भर सही रहेंगे। वो बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, आपने कितनी भी मेहनत की हो, लेकिन एक छोटी सी गलती आपने की, गलत प्रेफरेंस, आपकी चॉइस आपको पूरी पूरी मान लो कि परेशान हो जाओगे नौकरी करने में। क्योंकि जो एक होती है दिल की अच्छी, जैसे मेरे को सीआईएसएफ अच्छी लगती है तो मैं सीआईएसएफ में जाऊंगा, असम राइफल में मेरे को दे दिया, मेरे से नौकरी नहीं हो पाएगी। मेरे को एसएसबी अच्छी लगती है, एक होता है ना कि यार सात कल एक जो होता है कि यार मेरे को असम राइफल चाहिए, तो असम मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कुल मिला के कि सोच ले, समझ लें फॉर्म भरने से पहले कि मैं किसको फर्स्ट नंबर पे देना चाहता हूँ, दूसरे नंबर पे किसको देना चाहता हूँ, तीसरे नंबर पे, तभी उसको प्रेफर करें। अकॉर्डिंग टू मी, जो मैंने अपना अनुभव लिया है, अगर मेरे अनुभव से चलेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। देखिए, पहले नंबर पे आप एनआईए रखिए, दूसरे नंबर पे आप एसएसएफ रखिए, तीसरे नंबर पे सीआईएसएफ, फिर और उसके बाद चौथे नंबर पर आप एसएसबी, पाँचवें नंबर पर रखिए आप CRPF, छठे नंबर पे बीएसएफ, उसके बाद आप आईटीबीपी और असम राइफल। नीचे वाली अगर छोड़ भी दीजिएगा, एनआईए, एसएसएफ, एसएसबी, CRPF, ये चार पांच भी आप रखेंगे तो I think so कि आप अच्छा ही करेंगे और आप खुशी खुशी नौकरी करेंगे और लंबी नौकरी निकल जाएंगे। तो ये तो सारा कुछ मैंने आपको I think so सारा कुछ क्लियर कर दिया है। और उसके बाद भी अगर आपकी कोई भी क्वेरी है इस वैकेंसी से रिलेटेड, क्योंकि अब आपके पास टाइम नहीं रहा है बच्चे, 25 मार्च से ये स्टार्ट होने वाला है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आप मेरे को कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सारे रिप्लाई दूं। और आप कहां कहां से बिलोंग करते हैं, आपकी हाइट क्या है, आप मेरे को कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं। जो भी मेरे से बन पड़ेगा मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल subscribe कर लीजिएगा। ऐसी ही लेटेस्ट जानकारी और वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम आपको देते रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।